हेलो फ्रेंड्स, आज हम Africa महाद्वीप को पढ़ेंगे कि Africa महाद्वीप उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम इन चारों दिशाओं में किन किन चीज़ों से घिरा हुआ है और हम Africa महाद्वीप से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को भी पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। Africa महाद्वीप। Africa महाद्वीप को इंसानी सभ्यताओं की जन्मभूमि भी कहा जाता है क्योंकि सबसे पहले इसी जगह पर इंसानों का जन्म और विकास हुआ था। ठीक है, तो Africa महाद्वीप को इंसानी सभ्यताओं की जन्मभूमि कहा जाता है। Africa महाद्वीप एशिया महाद्वीप के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है। यानी कि एशिया महाद्वीप के बाद दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? Africa महाद्वीप है, जिसका क्षेत्रफल लगभग तीन करोड़ दो लाख इक्कीस हजार पाँच सौ बत्तीस किलोमीटर है। ठीक है, Africa चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है और इसकी सभी सीमाएं बहुत ही साफ हैं। Africa महाद्वीप की सीमा पूर्व में हिंद महासागर और पश्चिम में अटलांटिक महासागर से लगती हैं। यह दुनिया का सबसे गर्म महाद्वीप है और एकमात्र प्रायद्वीप है जिसके माध्यम से भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा गुजरती हैं। ठीक है, Africa महाद्वीप में चौवन देश हैं। कितने देश हैं? चौवन देश हैं, जिनमें अल्जीरिया सबसे बड़ा देश है और सेशल्स सबसे छोटा देश है। तो Africa महाद्वीप में कुल कितने देश हैं? चौवन देश हैं। सबसे बड़ा देश कौन सा है? अल्जीरिया है। सबसे छोटा देश कौन सा है? सेशल्स है। और Africa महाद्वीप एकमात्र महाद्वीप है जिसके माध्यम से भूमध्य रेखा, कर्क रेखा और मकर रेखा गुजरती है। यानी कि तीनों रेखाएं किस महाद्वीप से गुजरती हैं? तीनों रेखाएं Africa महाद्वीप से गुजरती हैं। तो चलिए पहले हम Africa महाद्वीप का जो भौगोलिक दृश्य है यहाँ पर पहले पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम आपको मैप में समझाएंगे। Africa एशिया के बाद विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, इसे हमने पहले पढ़ रखा है। यह सैंतीस डिग्री चौदह उत्तरी अक्षांश से चौंतीस डिग्री पचास दक्षिणी अक्षांश एवं सत्रह डिग्री तैंतीस पश्चिमी देशांतर से इक्यावन डिग्री तेईस पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। यानी कि Africa महाद्वीप सैंतीस डिग्री चौदह उत्तरी अक्षांश से और दक्षिण में चौंतीस डिग्री पचास दक्षिणी अक्षांश से और सत्रह डिग्री तैंतीस पश्चिमी देशांतर से और इक्यावन डिग्री तेईस पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। ठीक है, Africa के उत्तर में भूमध्य सागर एवं यूरोप महाद्वीप स्थित है। तो Africa के जो उत्तर है यहाँ पर भूमध्य सागर एवं यूरोप महाद्वीप स्थित है और दक्षिण में दक्षिण महासागर स्थित है। Africa के पश्चिम में अंध महासागर, पूर्व में अरब सागर और हिंद महासागर स्थित है।
और पूर्व में स्वेज भूडमरू मध्य, इसे कैनाल भी कहते हैं, मतलब पूर्व में Suez canal इसे एशिया से जोड़ता है तथा स्वेज नहर जो है इसे एशिया से अलग भी करता है। तो पूर्व में Suez canal भी स्थित है जो एशिया से जोड़ता है और एशिया से अलग भी करता है। जिब्राल्टर जो जल डमरू मध्य है इसे उत्तर में यूरोप महाद्वीप से अलग करता है। जिब्राल्टर जल डमरू मध्य जो है, जल डमरू को, जल डमरू मध्य को स्ट्रेट भी बोलते हैं। तो मतलब जो Gibraltar strait है इसे उत्तर में यूरोप महाद्वीप से अलग करता है। इस महाद्वीप में विशाल मरुस्थल, अत्यंत घने वन, विस्तृत घास के मैदान, बड़ी बड़ी नदियां व झीलें तथा विचित्र जंगली जानवर भी हैं। तो देखिए आप लोगों को कुछ चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। जल डमरू मध्य को इंग्लिश में स्ट्रेट कहते हैं और भू डमरू मध्य को इंग्लिश में कैनाल कहते हैं। देखिए Suez canal कहना इजी है और Gibraltar strait जो है कहना है ये इजी है। जल डमरू मध्य, भू डमरू मध्य थोड़ा सा टफ पड़ जाता है, इस वजह से आपको स्ट्रेट और कैनाल आपको याद रखना पड़ेगा। ठीक है, Suez canal एशिया से जोड़ता है और एशिया से ही अलग करता है। Gibraltar strait जो है ये Africa को यूरोप महाद्वीप से अलग करता है। ठीक है, तो चलिए ये सारी चीज़ों को हम एक बार मैप में देख लेते हैं, मैप से एक बार समझने का प्रयास करते हैं। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा Africa महाद्वीप। ठीक है, Africa महाद्वीप के उत्तर में हमने क्या पढ़ा था कि Africa महाद्वीप के उत्तर में मेडिटेरियन सी है। मेडिटेरियन को हिंदी में कहते हैं भूमध्य सागर। Africa महाद्वीप के उत्तर में भूमध्य सागर है और यूरोप महाद्वीप है। और दक्षिण में है सदर्न ओशियन यानी कि दक्षिण महासागर। ठीक है, यहाँ पर दक्षिणी महासागर है। ठीक है, Africa महाद्वीप के पूर्व में है इंडियन ओशियन। अभी हम नेक्स्ट मैप में आपको अच्छी तरीके से इंडियन ओशियन दिखाएंगे कि Africa महाद्वीप के पूरब में इंडियन ओशियन है। ठीक है, मतलब कि हिंद महासागर। Africa महाद्वीप के पश्चिम में है अटलांटिक ओशियन। और हमने Suez canal के बारे में पढ़ा था कि Suez canal एशिया से Africa को जोड़ता है। तो Suez canal कहाँ पर है? ये है Suez canal. ठीक है, जो Africa को एशिया से जोड़ता है या फिर ये कहा जाए कि एक दूसरे को अलग करता है। ठीक है, और Suez canal के आगे हम बढ़ते हैं तो यहाँ पर है रेड सी। रेड सी जो है एशिया महाद्वीप Africa महाद्वीप के बीच में स्थित है। रेड सी को हिंदी में लाल सागर कहते हैं। ये जो लाल सागर है ये अदन की खाड़ी से होते हुए हिंद महासागर में मिल जाता है। ठीक है, फिर रेड सी के बाद है इधर ही बाबले मंडेल जलसंधि। बाबले मंडेल जलसंधि जो है एशिया के यमन और Africa के जिबूती देश को जोड़ते हैं। ठीक है, बाबले मंडेल जो जल संधि है इसे गेट ऑफ टीयर्स के रूप में भी जाना जाता है। ठीक है, देखिए पहले क्या मिलता है, मेडिटेरियन सी मिलता है, फिर उसके बाद Suez canal मिलता है, फिर उसके बाद रेड सी मिलता है, रेड सी के बाद बाबले मंडेल जल संधि है जो एशिया के यमन और Africa महाद्वीप के जिबूती को आपस में जोड़ते हैं। ठीक, उसके बाद बाबले मंडेल के बाद हमें हॉर्न ऑफ Africa मिलता है। ठीक है, बाबले मंडल जल संधि के बाद हमें गल्फ ऑफ अदन मिलते हैं, अदन की खाड़ी मिलती, ठीक है। फिर उसके बाद हॉर्न ऑफ Africa मिलता है। फिर हम इसके आगे आते हैं तो यहाँ पर मिलता है हमें मोजाम्बिक चैनल, जो Africa महाद्वीप के मोजाम्बिक देश को और मेडागास्कर को आपस में जोड़ता है, ठीक है। फिर हम इसके आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है केप ऑफ गुड होप, जिसे हम आशा अंतरीप बोलते हैं। और Africa महाद्वीप के पश्चिम में है अटलांटिक ओशियन, उत्तर में है मेडिटेरियन सी और यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर है जो Africa महाद्वीप को यूरोप महाद्वीप से अलग करता है, या फिर ये कहा जाए कि इन्हें एक दूसरे से जोड़ता है। तो यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर। एक बार हम पुनः Africa महाद्वीप को पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले आता है स्ट्रेट ऑफ जिब्राल्टर, जो Africa महाद्वीप को यूरोप महाद्वीप से अलग करता है। तो Africa महाद्वीप के उत्तर में क्या है? मेडिटेरियन सी और यूरोप कॉन्टिनेंट, और दक्षिण में क्या है? सदर्न ओशियन, मतलब कि दक्षिणी महासागर, ठीक है। और पूरब में क्या है? इंडियन ओशियन और अरेबियन ओशियन, मतलब कि हिंद महासागर और अरब सागर। और पश्चिम में Africa महाद्वीप के क्या है? Africa महाद्वीप के पश्चिम में अटलांटिक ओशियन है, ठीक है। अब हम नेक्स्ट मैप में देखेंगे कि मेडिटेरियन सी, रेड सी और हॉर्न ऑफ Africa को स्पर्श करने वाले अफ्रीकी देश कौन-कौन से हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स, इस मैप में अब हम पढ़ेंगे कि मेडिटेरियन सी और रेड सी और हॉर्न ऑफ Africa को कौन-कौन से अफ्रीकी देश टच करते हैं। तो देखिए, ये रहा Africa का कॉन्टिनेंट। Africa के कॉन्टिनेंट में नॉर्थ में है मेडिटेरियन सी और साउथ में है सदर्न ओशियन और ईस्ट में है इंडियन ओशियन और वेस्ट में है अटलांटिक ओशियन, ठीक है। अब हम आपको ट्रिक के द्वारा बताएंगे कि मेडिटेरियन सी को अफ्रीकी देश कौन-कौन से टच करते हैं। तो हम पढ़ते हैं पहले मैटली, पहले आपको इसको लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। मैटली, एम का मतलब होता है मोरक्को और ए का मतलब होता है अल्जीरिया और टी का मतलब होता है टूनिशिया और एल का मतलब होता है लीबिया और ई का मतलब होता है इजिप्ट। तो ये पांच देश हैं जो मेडिटेरियन सी को टच करते हैं। कौन-कौन से हैं? मोरक्को, अल्जीरिया, टूनिशिया, लीबिया और इजिप्ट, ठीक है। इसको किस तरीके से याद करेंगे? मैटली के थ्रू याद करेंगे। M A T L E, M का मतलब होता है मोरक्को, ए का मतलब होता है अल्जीरिया, टी का मतलब होता है टूनिशिया, एल का मतलब होता है लीबिया और ई का मतलब होता है इजिप्ट। अब हम देखेंगे कि रेड सी को कौन-कौन टच करता है, ठीक है। रेड सी यहाँ से गया है, ठीक है। तो रेड सी को तीन देश टच करते हैं, इजिप्ट, सूडान और इरिट्री। ठीक है, तो रेड सी को किस तरीके से याद करेंगे? ई एस ई। रेड सी को इजिप्ट टच करता है, सूडान टच करता है और इरिट्री टच करता है। इरिट्री यहाँ पर स्थित है, तो ई एस ई के थ्रू याद करेंगे रेड सी को टच करने वाले अफ्रीकी देश। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे कि हॉर्न ऑफ Africa को अफ्रीकी देश कौन-कौन से टच करते हैं। तो हॉर्न ऑफ Africa को इरिट्री टच करता है और इथोपिया टच करता है और जिबूती टच करता है और सोमालिया टच करता है। तो हम इसको इस ट्रिक के द्वारा याद करेंगे, ई ई डी एस। ई का मतलब होता है इरिट्री और दूसरे ई का मतलब होता है इथोपिया, डी का मतलब होता है जिबूती, एस का मतलब होता है सोमालिया। तो हॉर्न ऑफ Africa को कौन-कौन टच करता है? इरिट्री, इथोपिया, जिबूती और सोमालिया। तो चलिए अब हम Africa महाद्वीप से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ लेते हैं। दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप है जिसका क्षेत्रफल करीब तीन करोड़ दो लाख वर्ग किलोमीटर है। इसको हमने पहले ही पढ़ रखा है। Africa महाद्वीप में कुल चौवन देश हैं, जिसका सबसे बड़ा देश अल्जीरिया और सबसे छोटा देश सेशल्स है। ठीक है, तो टोटल देश कितने हैं? चौवन है। सबसे बड़ा कौन सा है? अल्जीरिया, और सबसे छोटा कौन सा है? सेशल्स है। Africa Continent यानी कि Africa महाद्वीप की एक ओर सहारा रेगिस्तान है तो दूसरी ओर किलिमंजारो पर्वत और सुसुप्त ज्वालामुखी है। ठीक है, केनिया की सीमाओं में स्थित विक्टोरिया झील पूरी दुनिया की दूसरे नंबर की मीठे पानी की झील है, जो Africa महाद्वीप में ही स्थित है। इस झील की ऊंचाई 335 मीटर और लंबाई 1600 मीटर है। तो विक्टोरिया झील पूरी दुनिया की दूसरे नंबर की मीठे पानी की झील है। दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? सुपीरियर झील। ठीक है, सुपीरियर झील जो है ये दुनिया की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, जबकि विश्व की प्रथम मीठे पानी की झील बैकाल झील है। यह रूस में एक भ्रंश झील है। Africa Continent दुनिया का सबसे गर्म महाद्वीप है, अर्थात Africa महाद्वीप दुनिया का सबसे गर्म महाद्वीप है। दुनिया की दो सबसे प्राचीन सभ्यताएं मिस्र और कार्थेज का विकास भी इसी महाद्वीप से हुआ है। Africa महाद्वीप में हिंदू की जनसंख्या बहुत ही कम है, जिसमें मॉरिशस ही एकमात्र ऐसा देश है जहां पर हिंदुओं की जनसंख्या करीब 48% है। ठीक है, दुनिया का सबसे बड़ा मरुस्थल सहारा भी Africa में ही स्थित है, जिसका क्षेत्रफल करीब चौरानवे लाख वर्ग किलोमीटर है, जो भारत से लगभग तीन गुना बड़ा है। तो सहारा मरुस्थल कहाँ पर स्थित है? Africa महाद्वीप में स्थित है। दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग भी Africa महाद्वीप में ही पाया जाता है, जो पृथ्वी पर मौजूदा सभी पक्षियों की तुलना में तेज गति से भागते हैं। उनकी गति 70 किलोमीटर प्रति घंटे की होती है। दुनिया का सबसे ऊंचा जानवर जिराफ भी Africa में ही पाया जाता है।
अपनी तेज रफ्तार के लिए जाने जाने वाला चीते भी Africa महाद्वीप के जंगल में ही पाए जाते हैं। बंदरों की प्रजाति में सबसे बड़े बंदर गोरिल्ला भी Africa में ही पाए जाते हैं। दुनिया के सबसे बड़े मगरमच्छ भी Africa में ही पाए जाते हैं। चमकीले रंग की विविध प्रकार की चिड़िया अफ्रीकी महाद्वीप में ही पाई जाती है, ठीक है। सवाना नामक घास का मैदान Africa महाद्वीप में ही पाया जाता है। यदि Africa महाद्वीप में घास के मैदान की बात की जाए तो यहाँ पर दो दो घास के मैदान हैं। एक है सवाना घास का मैदान और दूसरा है हाई वेल्ड घास का मैदान। जो सवाना घास का मैदान है ये इक्वेटर लाइन यानी कि विषुवत रेखा के आसपास स्थित है। जो सवाना घास का मैदान है यह उष्णकटिबंधीय घास का मैदान है, इसे एलिफेंट ग्रासलैंड भी कहते हैं, ठीक है। जो हाई वेल्ड घास का मैदान है यानी कि ये दूसरे नंबर का जो घास का मैदान है ये साउथ Africa में फैला हुआ है, मकर रेखा के आसपास स्थित है। ये जो सवाना का घास, जो सवाना घास का मैदान है ये कहाँ पर स्थित है? ये विषुवत रेखा के आसपास स्थित है, ठीक है। जबकि जो हाई वेल्ड घास का मैदान है ये मकर रेखा के आसपास स्थित है। यह शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान है। दुनिया का सबसे बड़ा स्थल जीव अफ्रीकन हाथी जो करीब तेरह फुट के होते हैं वो भी यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के बाद Africa दुनिया का सबसे बड़ा ड्राइस्ट कॉन्टिनेंट यानी कि शुष्क महाद्वीप है, ठीक है। नाइजीरिया Africa महाद्वीप का सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश है। दुनिया का सबसे ज़्यादा रहस्यों से भरा हुआ गिजा का पिरामिड भी Africa महाद्वीप में ही मौजूद है, जिसके रहस्यों के बारे में वैज्ञानिक आज तक पता नहीं लगा पाए हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आज हमने Africa महाद्वीप के बारे में पढ़ा। आज हमने Africa महाद्वीप के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में पढ़ा। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में Africa महाद्वीप की ही नदियाँ, पर्वत चोटियाँ, पठार, झीलों के साथ। Thank you friends.